नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ Suzuki Ignis के लिए 9-800 stereo जो कि आता है आपके frame and OEM type coupler के साथ दोस्तो ये इसका coupler है इसे आपको कोई भी wire cut नहीं करना पड़ेगा आपके जो भी OEM function आपके staining wheel controls है आपका FM antenna है आपकी power है आपके speaker है सब directly coupler to coupler लग जाएंगे दोस्तो चलते हैं stereo की तरफ इसके अंदर आपको inbuilt google chrome, play store, google maps youtube, prime video disney plus netflix से भी इसके इन बिल्ट मिल जाती है इसके लावा भी अगर कोई application आप डालना चाहते है आप डाल सकते हैं इसमें play store भी है दोस्तो आपको मैं इसके specifications दिखाता हूँ दोस्तो ये android 11 version पे work करता है इसके अंदर 2GB RAM है 32GB inbuilt storage है इसके अंदर आपको mtk का 8163 processor मिलता है जो की काफी अच्छ है अपनी range में दोस्तो इसके अंदर आपको 1024 x 600 की pure HD display मिलती है दोस्तो अगर आपके पास zeta या फिर alpha variant है और आपके गाड़े में steering में लगे है तो वो भी इसके साथ आपके काम करते है दोस्तो अगर आपके बास base variant का रहा है तो इसमें आप universal steering में लगा सकते है उसका मैंने separate video बनाए हुए i button आपको link मिल जाएगा कुछ इस तरह के का product होता है इसमें आपको कोई अपना steering जो open करना नहीं बढ़ता है directly ये दो buttons आपके steering पे लग जाते है दोस्तो मैं आपको दिखार हूँ इसके अदर आपको क्या-क्या setting मिलती है क्या-क्या options मिलती है ये दोस्तो इसके अदर एक option है कि अगर आप इसको off कर देते हैं तो जब गाड़ी आपकी running में होगी तो आप video नहीं देख पाएंगे and on कर देते हैं तो आप video देख सकते हैं ये सब सीज़े दोस्तो आपको इसके अदर मिल जाते हैं दोस्तो ये देखिए इसके अदर आपको screen saver और screen saver theme, wallpaper, brightness कम जादा करने का and जो आपकी main screen की parameter है उसको भी आप अपनी हिसाब से change कर सकते हैं अपनी preference के हिसाब से इसके अदर दोस्तो आपको ये सब options मिल जाते हैं by default इसका जो password है वो 6x0 रहता है ये सब चीज़े इसके अदर आपको मिल जाती है दोस्तो इसके अंदर आप suzuki का logo set कर सकते हैं ये दोस्तो front switch का option है इसमें आपका dual camera support करता है reverse camera आपका तब बेंगेज होता है जब आप reverse gear लगाते है and front camera आप यहां से option करके इसके अंदर एक separate socket देयागा उसमें front camera पटाइज कर सकते हैं दीखे दोस्तो आपको इस सारे options से इसके अंदर मिल जाते हैं अगर इसमें आप 360 camera लगाना साते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं आपको देखे इस separate option दियावा है ये दोस्तो इसके अंदर audio amp है इसको आप कम जाता कर सकते हैं बाकी दोस्तो इसके अंदर आपको एक feature मिल जाता है screen off करने का suppose कि आप night में drive कर रहे हैं लोंग drive की time के बरोशना को भी चुबने लगती है तो इसकेस में आप इसकी screen off कर सकते हैं अब इसका audio output है वो continuous देता रहेगा बस इसकी screen off हो जाएगी और single touch से आपको इसकी screen off वाप इस active भी हो जाएगी दोस्तो इसके अंदर आपको DSP का option मिल जाता है यह देखिए आप इस तरीके से इसको sound को कॉस्टमाईज कर सकते हैं इसके अंदर दोस्तो आपको equalizer surround surround के अंदर आप इसकी surround or loudness off on कर सकते हैं यह दोस्तो इसकी subwoofer की setting है यह दोस्तो इसका ASP है इसके अंदर एक आपको यह user मिल जाता है यह यह आप इसको change कर सकते हैं और बाकी आपको यह preset setting मिल जाती है और आपको दोस्तो इसमें balancer भी मिल जाता है दोस्तो आपको इसकी screen की clarity चाहकर आ रहा हूँ क्लेर है और कितने अच्छे से इसके अंदर आपको शो हो रहा है दोस्तो इसका price 2 plus 32 GB variant के लिए 7,000 है All India Courier facility हमारे पास available है screen भी आपको number दिख रहा है आप इस पर contact कर सकते हैं दोस्तो हमारे पास cash on delivery facility भी available है उसमें आपको 300 बाइडवांस करने होते हैं और जो आपका बाकी का balance amount होता है वो own delivery आप pay कर सकते हैं झाल